Welcome to my YouTube channel JH Mathematics World. आज हम लोग जो important question series HSLC examination 2022 का जो वीडियो मैं बना रहा हूँ, उसमें आज हम लोग आप लोगों का सेकेंड चैप्टर पॉलिनोमियल को लिए हुए हैं। आप बोर्ड में देख रहे हैं जहाँ पे कि जो हम लोगों का पॉलिनोमियल चैप्टर दिया हुआ है वो हमारे HSLC Examination 2022 में किस प्रकार से मार्क्स डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं, किस प्रकार से किस प्रकार के क्वेश्चंस आएंगे। अब इसमें देख रहे हैं कि एमसीक्यू जो है आपका वन मार्क्स का आएगा एक क्वेश्चन, और शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन जो है तीन मार्क्स का एक आएगा, और फोर मार्क्स का क्वेश्चन जो है एक आएगा। तो टोटल मार्क्स जो है आपका ये एट मार्क्स का है। और यहाँ पे ये जो एट मार्क्स है इसको उठाना बहुत ही आसान है इस 2022 के HSLC Examination में, क्योंकि यहाँ पे आप लोगों का जो सिर्फ दो ही एक्सरसाइज इंक्लूड किया गया है सिलेबस में, और दो एक्सरसाइज को यदि हम लोग अच्छी तरह से कर लेते हैं तो हम लोगों के जो ये एट मार्क्स जो है क्वेश्चन आसानी से उठाया जा सकता है। चलिए हम लोग अभी देखते हैं कि इसमें जो मोस्ट प्रोबेबली कौन-कौन सा क्वेश्चन जो है, किस प्रकार का जो है क्वेश्चन जो है हमारे इस एग्जाम में पूछा जाएगा। ठीक है, चलिए कि हम लोग जो पहला क्वेश्चन लिए हुए हैं उसमें क्या दिया हुआ है, find the zeros of the quadratic polynomial x square plus seven x plus ten and verify the relationship between the zeros and the coefficients.
देख रहे हैं।
जो हम लोगों को यहाँ पे इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का जीरोज निकालने को दिया हुआ है और उसके बाद जीरो जीरोज निकलेगा उसका वेरिफिकेशन करना है कोफिशिएंट और जीरो के बीच जो रिलेशन है उसका हेल्प से। चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। जीरोज कैसे निकालते हैं पहले हम लोग उसको देखते हैं। इसको let x square plus seven x plus ten equal to zero. यहाँ पे इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का जो जीरोज निकालेंगे हम लोग इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का फैक्टराइजेशन करके। ऐसे तो हम लोग क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को फैक्टराइजेशन बहुत से बहुत seven class, eight class, nine class में भी किए हुए हैं, तो उसी प्रोसेस से इसका हम लोग फैक्टराइजेशन करेंगे। जहाँ तक आप लोगों को याद है कि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का जो फैक्टराइजेशन है वो कैसे किया जाता है, एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है उसको लिखा जाता है और जो कांस्टेंट टर्म है उसको लिखा जाता है, और दोनों को मल्टीप्लाई करके जो प्रोडक्ट आता है उसी का हम लोग दो ऐसा जो प्रोडक्ट है उसको दो नंबर के प्रोडक्ट के रूप में एक्सप्रेस करेंगे। और यहाँ पे क्या साइन है, प्लस, तो प्लस करके ये सेवन आना चाहिए। तो अभी हम लोग देखते हैं कि इस टेन को हम लोग दो नंबर के प्रोडक्ट के रूप में कैसे लिख सकते हैं। एक तो ये खुद ही है, उसके बाद देखिए टू लिखिए, टू इंटू फाइव टेन हुआ। ये लिखने के बाद यहाँ पे आप जरूर देखिए कि यहाँ प्लस है ना, ये प्लस करके सेवन आ जाना चाहिए, जो यहाँ पे हम लोगों का दो फैक्टर मिला हुआ है। तो जैसे पहला वाला जो हम लोगों को फैक्टर मिला है टेन इंटू वन, इसको यदि प्लस किया जाए तो एलेवन हो जाएगा। लेकिन जो दूसरा हम फैक्टर लिखे हैं फाइव इंटू टू, उसका यदि प्लस करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, सेवन। तो हमको सेवन मिल गया, इसके बाद का हम लोगों को फैक्टर लिखने की आवश्यकता ही नहीं, तो हम लोग को मिल गया, इसको लिख देना है। चलिए लिखते हैं एक्स स्क्वायर। और इस मेथड को अब लोगों को पता है कि क्या कौन सा मेथड कहते हैं, स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म. यहाँ जो मिडिल टर्म है ना, इसको स्प्लिट कर देते हैं। तो स्प्लिट करने का प्रोसेस जो है हम आपको बताएं। अब जब भी यहाँ पे ये मिडिल टर्म को जो स्प्लिट करिएगा तो आप हमेशा ध्यान दीजिएगा, बड़ा से छोटा लिखिएगा, इससे आसान होता है। यदि प्लस में तो चल जाएगा, लेकिन जब माइनस करना होगा उस समय आप लोगों के रॉन्ग हो सकता है। चलिए यहाँ तो हम लोग स्प्लिट कर दिए इसको। अभी देखिए एक्स स्क्वायर हम लोग स्प्लिट करके यहाँ पे कितना टर्म बना दिया, चार टर्म बना दिया, तीन था चार हो गया। इसके बाद हम लोग ये फर्स्ट टू टर्म में कॉमन करते हैं। ऐसे तो कॉमन करना हम लोग जानते ही हैं, कोई भी दो नंबर या दो टर्म के बीच में जो कॉमन होता है वो दोनों का एचसीएफ होता है। तो पहले तो हम लोग यहाँ फैक्टर लिख लेंगे फाइव इंटू एक्स। देखिए ये एक्स कॉमन है, सॉरी सब एक्स ही कॉमन है यहाँ पे, तो ये एक्स लिख दीजिए, एक्स कॉमन है तो एक्स लिख दिया। अब लिख देने के बाद देखिए इसमें क्या बचा, एक्स बचा और इसमें फाइव बचा, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स और यहाँ पे प्लस फाइव बचा, लिख देना है। ये प्रोसेस जो ये तो यदि आप लोगों को माइंड में ही इसका यदि हम लोग फैक्टराइजेशन कर लेते हैं, कर लेंगे, यदि नहीं निकलेगा तो ये सब करना है, डायरेक्ट ही आप लोग निकाल सकते। जैसे यहाँ पे हम डायरेक्ट बता सकते हैं टू टू फाइव या टेन, इसको यदि इस प्रकार से यहाँ भी करेंगे तो आपको मिल जाएगा। टू एक्स को हम लोग लिख सकते हैं टू इंटू एक्स, और टेन को हम लोग लिख सकते हैं टू इंटू फाइव। देखिए यहाँ कॉमन फैक्टर क्या है, टू, तो यहाँ टू लिख दिए। और हमेशा ध्यान दीजिएगा जो यहाँ प्लस है ना, प्लस लिखिएगा, यदि माइनस है तो माइनस लिखिएगा, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पे क्या आया आपका, एक्स और फाइव आया, तो यहाँ एक्स प्लस साइन है तो प्लस देंगे फाइव। और ये साइन देने समय हमेशा ध्यान दीजिएगा कि बाहर में जो आप प्लस लिखे हैं तो यहाँ सेम साइन रह जाएगा, लेकिन यदि यहाँ पे माइनस दिए हुए हैं तो यहाँ पे साइन चेंज हो जाएगा। ठीक, तो यहाँ पे तो प्लस है, साइन चेंज नहीं होगा। अभी देखिए जब भी कॉमन करने के बाद आप हमेशा ध्यान दीजिएगा जो ब्रैकेट का टर्म है ना, ब्रैकेट का जो टर्म मिलेगा वो सेम मिलना चाहिए। यहाँ सेम मिला हुआ है, सही है, कॉमन कर लिए। देखिए इसको कॉमन करके निकाल देते हैं, क्या बचा एक्स, यहाँ क्या बचा प्लस टू, तो ये हम लोगों को दो फैक्टर मिल गया। और कोई भी दो नंबर या दो टर्म के बीच प्रोडक्ट जीरो कब होता है, इसमें से कोई एक जीरो होना पड़ेगा, either five x, x plus five equal to zero और x plus two equal to zero. तो यहाँ से हम लोगों को एक एक्स का वैल्यू निकलेगा फाइव और यहाँ मिलेगा एक्स का वैल्यू माइनस टू। तो ये हम लोगों को दो जीरोज मिल गया।
एक माइनस फाइव एक माइनस टू। ऐसे तो हम लोग जो क्वाड्रिक पॉलिनोमियल स्टैंडर्ड फॉर्म है वहाँ पे जो कोफिशिएंट और उसके जीरोज के बीच में जो रिलेशन है वहाँ पे हम लोग जो जीरोज है उसको अल्फ़ा और बीटा से डिनोट करते हैं। तो अल्फ़ा जो है हम लोग माइनस फाइव ले लिए, ये क्योंकि जीरोज यहाँ पे हम लोगों को फाइव माइनस फाइव और माइनस टू मिला, ये मिला हुआ है। अभी आप लोगों को जहाँ तक याद है कि अल्फ़ा प्लस बीटा जो सम ऑफ जीरोज है उसका रिलेशन जो है हम लोगों का जो क्वाड्रिक पॉलिनोमियल है उसके कोफिशिएंट के बीच क्या रिलेशन होता है, इस पर मैं वीडियो बनाया हुआ हूँ जिसका मैं लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। आप उसको क्लिक करके ये किस प्रकार से ये रिलेशन फाइंड हुआ फाइंड आउट हुआ है वो आपको देख सकते हैं। तो आपको ये याद रखना पड़ेगा, तभी यहाँ पे हम इसका वेरिफिकेशन कर सकेंगे। चलिए अल्फा का वैल्यू कितना है माइनस फाइव और बीटा का वैल्यू माइनस टू, और यहाँ पहले माइनस दे दिए। यहाँ पे देखिए पहला बात है कि जो हम लोगों का क्वाड्रिक पॉलिनोमियल में जो दिया हुआ है उसमें एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट होता है ए होता है, तो ए कितना है वन, बी कितना है आपका सेवन और सी कितना है टेन, यहाँ पुट कर देना है। बी कितना है माइनस, यहाँ तो माइनस पहले से दिए, बी कितना है सेवन और ए कितना है वन, और ये माइनस फाइव और माइनस टू कितना हो जाएगा minus seven equal to minus seven, तो यहाँ इक्वल आ गया। उसी तरह दूसरा रिलेशन क्या है alpha beta product of zero C by A होता है, तो अल्फा कितना है माइनस फाइव और बीटा कितना है माइनस टू और सी कितना है टेन ए वन, माइनस फाइव और माइनस टू क्या होता है जी टेन, तो टेन इक्वल टू टेन, तो ये हम लोगों का वेरीफाइड हो गया, वेरिफिकेशन कर दिए, ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोग किसी क्वाड्रिक पॉलिनोमियल का जीरोज निकालेंगे और उसका वेरिफिकेशन कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको लेते हैं। चलिए हम लोग दो नंबर क्वेश्चन लेते हैं। यहाँ पर भी आप लोग देख रहे हैं बोर्ड में कि जो क्वाड्रिक पॉलिनोमियल दिया हुआ है उसका जीरो निकालना है और उसके जीरोज का वेरिफिकेशन करना है, जीरोज और कोफिशिएंट के बीच जो रिलेशन है उसका हेल्प से। चलिए पहले हम लोग इसका जीरोज निकालते हैं। इसके पहले वाला जो क्वेश्चन दिए थे वो इसमें दोनों में सेम ही है, थोड़ा सा डिफरेंस क्या है कि यहाँ पे जो हम लोगों का क्वाड्रिक पॉलिनोमियल दिया हुआ है थोड़ा ऑर्डर जो है उसका अलग है। तो एग्जाम में यदि हम लोग इसको प्रैक्टिस किए नहीं किए नहीं यदि हम नहीं करके जाएंगे तो जो हम लोगों का यहाँ पे क्वाड्रिक पॉलिनोमियल दिया हुआ है उसी फॉर्म में लिख कर और इसका हम लोग फैक्टर निकालने के प्रयास करेंगे तो इसमें जो है रॉन्ग हो सकता है। ये आपका 2017 के एग्जाम में आया हुआ है, फिर आने के इसकी चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो देखिए हम इसको क्यों लिए हैं, क्योंकि देखिए यहाँ पे आपका जो क्वाड्रिक पॉलिनोमियल दिया हुआ है, क्वाड्रिक पॉलिनोमियल जो है ऑर्डर से अरेंज किया हुआ नहीं है, ऑर्डर जो है अलग अलग तरीके से है। जैसे पहला जो है आपका ऑर्डर सेम होने के लिए एक्स स्क्वायर का टर्म होना चाहिए, फिर उसके एक्स का टर्म, फिर कांस्टेंट टर्म होना चाहिए। तो ये जो एक्स का टर्म है यहाँ लाना होगा आपको। चलिए ला लेते हैं, six x square minus seven x minus three, मतलब जो एक्स का पावर है ना वो डिक्रीजिंग ऑर्डर में होना चाहिए। तो यहाँ पे हम इसको अरेंज कर दिए। उसके बाद क्या, जहाँ तक याद है आप लोगों को अभी थोड़ा पहले बताए थे फर्स्ट क्वेश्चन में कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट और कांस्टेंट टर्म का मल्टीप्लिकेशन करते हैं और प्रोडक्ट निकालते हैं कितना होगा। सिक्स थ्री जा एटीन हो गया। अब उसके बाद जो एटीन का दो फैक्टर, दो नंबर के प्रोडक्ट के रूप में इसको एक्सप्रेस करेंगे, तो पहला तो हम लोग को ये जो नंबर मिला वही है इसको, और यहाँ पे साइन देखेंगे क्या साइन है, माइनस। तो हम लोगों को जो दो यहाँ पे जो इसका फैक्टर मिला हुआ है उसको माइनस करके देखेंगे सेवन आना चाहिए। जो पहला हम यहाँ लिखे हैं वो माइनस करेंगे तो क्या आएगा, थ्री आएगा, तो इसको हम लोग नहीं ले सकते। तो पहला हम लिखते one, one into eighteen, eighteen तो होता है लेकिन यदि हम माइनस करेंगे तो सेवनटीन हो जाएगा, ये नहीं लेंगे। फिर टू से टू नाइन जा एटीन, एटीन होता है। यहाँ देखिए माइनस करने से आपका सेवन हो जा रहा है, नाइन माइनस टू, तो इसको को ले लेते हैं। ऐसे लिखते जाएंगे जब तक ना मिले, वन लिखे, टू लिखे, थ्री लिखे। यदि कोई नंबर मान लीजिए थ्री से डिविजिबल नहीं, स्किप कर देंगे, फोर से देखेंगे, फाइव से देखेंगे, देखते जाएंगे, बाद में देखेंगे सेम रिपीट होने लगेगा, आपको मिलेगा ही। तो हमको यह मिल गया, तो बाद में उसका बाद का फैक्टर लिखने की क्या जरूरत है। सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस, अभी हम लिखेंगे nine minus two x minus three. देखिए हम एक्स सेवन को जो है स्प्लिट कर दिए, six x square minus nine x. यहाँ पे जो बाहर ब्रैकेट के बाहर जो माइनस दिया हुआ है इसे सावधान रहिएगा, जब भी इस ब्रैकेट को तोड़िएगा ध्यान दीजिएगा, ये माइनस प्लस माइनस हुआ, ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। ध्यान नहीं देंगे तो यहाँ में जो है जो यहाँ पे साइन दिया वही लिख देंगे तो रॉन्ग हो जाएगा। तो यहाँ तो हम लोग साइन चेंज कर दिए क्योंकि बाहर माइनस है। अभी देखिए इन दोनों में कॉमन करेंगे, कॉमन करने का तरीका सेम ही है। आप यहाँ से एच सी एफ निकालेंगे, सिक्स एक्स स्क्वायर दिया हुआ तो टू इंटू थ्री इंटू बड़ा ले लेते हैं, सिक्स एक्स स्क्वायर। देखिए सिक्स एक्स स्क्वायर को हम लिख सकते हैं two into three into x into x. उसके बाद नेक्स्ट जो है नाइन एक्स, नाइन एक्स का भी हम लोग फैक्टर लिख सकते हैं three into three into x. देखिए थ्री कॉमन है, फिर उसके बाद एक्स कॉमन है, तो यहाँ एच सी एफ क्या मिला, थ्री एक्स, तो ये थ्री एक्स ही कॉमन हो गया यहाँ पे। अभी ध्यान दीजिए थ्री एक्स कॉमन करने के बाद क्या बचा आपका, टू और एक्स, तो यहाँ टू एक्स लिखिए, उसके माइनस साइन माइनस दीजिए, उसके बाद यहाँ थ्री बचा है तो यहाँ थ्री लिखिए, ब्रैकेट बंद। अब इसमें कॉमन देखिए प्लस है प्लस दे देंगे, इन दोनों के बीच में कॉमन जो नहीं है आप यहाँ निकाल कर देख भी सकते हैं, तो नहीं है तो वन है कॉमन। यदि किसी भी नंबर के बीच में कॉमन नहीं होता तो उसका एच सी एफ निकालने को दे तो वन लिखते हैं हम लोग, तो ये हो गया। अब देखिए सुन दोनों में जो ब्रैकेट में है वो टर्म क्या है, सेम है, इसका मतलब हम जो कॉमन किया सही किए हैं। तो ये आपका टू एक्स माइनस थ्री बाहर निकाल दिए तो यहाँ क्या बचा, थ्री है, थ्री एक्स, और यहाँ बचा प्लस वन।
ये हम लोग का दो प्रोडक्ट मिल गया। अभी यहाँ से जीरोज निकालेंगे तो दो नंबर का प्रोडक्ट जो है जीरोस कब होता है, उसमें से कोई एक को जीरो होना पड़ेगा। तो टू एक्स माइनस थ्री यहाँ से हम लोग जीरो निकाल लेते हैं और three x plus one equal to zero. तो यहाँ पे टू एक्स इक्वल टू क्या आ जाएगा, थ्री, और एक्स इक्वल टू आ जाएगा थ्री बाई टू। और यहाँ से भी आपका three x equal to minus one, यहाँ ध्यान दीजिएगा प्लस है उधर जाकर माइनस ही होगा, x equal to minus one by three. यहाँ पे देखिए हम लोगों को जो जीरोज मिला थ्री बाई टू, तो अल्फा जो है क्या आ गया थ्री बाई टू, तो बीटा हम लोग क्या लिख सकते हैं माइनस वन बाई थ्री। और जो हम लोग का क्वाड्रिक पॉलिनोमियल है उसको स्टैंडर्ड फॉर्म का जो क्वाड्रिक उसके साथ कंपेयर करेंगे तो एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट सिक्स है इसका मतलब a equal to six, b equal to जो है माइनस सेवन और सी इक्वल टू जो है माइनस थ्री। जो ये हम लोग इसको ऑर्डर में अरेंज करने के बाद उसको लिखे। अभी हम लोग का जीरोज़ और उसके कोफिशिएंट के बीच में क्या रिलेशन होता है क्वाड्रिक पॉलिनोमियल के लिए, तो sum of zeros equal to minus b by a होता है। तो यहाँ देखिए अल्फा कितना है जी, थ्री बाई टू लिख दिए, प्लस बीटा जो है माइनस वन बाई थ्री है, और यहाँ पे माइनस बी कितना है, ये साइन देने के बाद बी को देखिएगा माइनस सेवन, दोबारा मिल गया माइनस सेवन, ए कितना है सिक्स, सिक्स लिखे। अभी देखिए यहाँ पे जो है ना ये टू और थ्री का एलसीएम कितना होगा सिक्स, और इसको इसको डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा थ्री, और थ्री भी उसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन, ये एक माइनस हो गया ब्रैकेट तोड़ने से, और इसको इसको डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा टू, टू को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू, तो यहाँ ब्रैकेट जब तोड़ेंगे इसको तो सेवन बाई सिक्स आएगा। तो यहाँ पर भी यदि हम लोग सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या आएगा सेवन बाई सिक्स, तो इधर भी आया सेवन बाई सिक्स, इधर भी आया सेवन बाई सिक्स। तो ये हमारा एक प्रोडक्ट सम ऑफ जीरोज़ का जो और कोएफिशिएंट का जो रिलेशन है उसको वेरीफाई किए, ठीक है। उसके दूसरा जो वेरिफिकेशन है प्रोडक्ट ऑफ जीरोज़, उसका रिलेशन क्या होता है c by a alpha into beta, c by a alpha कितना है थ्री बाई टू, बीटा कितना है minus one by three, c कितना है आपका माइनस थ्री और ए कितना है सिक्स। इसको मल्टीप्लाई कीजिए, काट सकते हैं, ये थ्री थ्री कट गया, वन वन, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस वन और टू, इसको भी से काटिए थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, तो ये भी कितना आया माइनस वन बाई टू। तो दोनों देखिए दोनों में क्या हुआ इक्वल आ गया, इसका मतलब ये वेरीफाइड हो गया, ठीक है। तो ये हम दूसरा क्वेश्चन सॉल्व किए। इसके बाद चलिए सेकंड थर्ड क्वेश्चन लेते हैं। चलिए हम लोग थर्ड क्वेश्चन लेते हैं। यहाँ पर भी आपको क्या देख रहे हैं बोर्ड में कि जीरोज निकालना है और जो जीरोज निकलेगा उसका हम लोग वेरिफिकेशन भी करना है। तो चलिए खाली जो हम लोगों का यहाँ पॉलिनोमियल दिया हुआ है थोड़ा सा अलग टाइप का है ये, इस पॉलिनोमियल को देखने से आपको पता चल रहा है कि सिर्फ दो ही टर्म है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर का टर्म है और कांस्टेंट टर्म जो है आपके यहाँ पे माइनस टू है। जो आपका एक्स का कोफिशिएंट यहाँ पे जीरो है। यदि इस प्रकार से आपका कोई पॉलिनोमियल दे तो उसका जीरोज कैसे निकालेंगे वही देखना इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट है। और बाकी जो जीरोज़ और कोफिशिएंट के बीच जो रिलेशन लेके हम लोग वेरिफिकेशन करते हैं वो तो सेम ही प्रोसेस है। चलिए हम इसका जीरोज़ कैसे निकालता है उस पर ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। चलिए कैसे निकालते हैं देख लेते हैं। तो जो हम लोगों का जीरोज़ दिया, पॉलिनोमियल दिया है उसका हम, उसको हम लोग क्या करेंगे, लेट करके जीरोज़ मान लेंगे। X square minus three equal to zero. अभी देखिए यहाँ दो ही टर्म है और जो को एक्स का जो कोफिशिएंट है जीरो है, यदि इस प्रकार का कोई पॉलिनोमियल दिया रहेगा तो जो एक्स स्क्वायर है उसको ठीक ही उसी लिखेंगे और जो आपका कांस्टेंट टर्म है ना उसको जो है हम लोग एज ए स्क्वायर लिखेंगे। तो यहाँ थ्री तो किसी के स्क्वायर नहीं लिख सकते हैं हम लोग, तो हम लोग रूट थ्री लगाकर इसको स्क्वायर कर देंगे, क्योंकि हमको पता है कि रूट थ्री यदि स्क्वायर कर देते हैं तो क्या हो जाता है, वो थ्री हो जाता है। कैसे हो जाता है, आप लोग इंडिया से पढ़े हुए हैं। रूट थ्री, रूट थ्री का मतलब होता है three to the power one by two. अभी यदि इसको स्क्वायर कर दें हम इसको तो ये इस पर भी स्क्वायर हो जाएगा। अभी देखिए अब इंडिसेस में हम लोग पढ़े हुए हैं ना, पावर ब्रैकेट तोड़ते हैं तो पावर क्या हो जाता है, इंटू, तो ये टू टू कट गया तो थ्री आ गया, इस प्रकार से हो जाता है। तो चलिए अभी यहाँ पे क्या हो गया, ये फॉर्मूला के रूप में हो गया ना, x square minus y square. यदि इस प्रकार से कोई पॉलिनोमियल दिया हो तो हम लिख सकते हैं एक्स प्लस वाई और एक्स माइनस वाई। तो यहाँ पे भी हम इसको लिख सकते हैं एक्स प्लस रूट थ्री और एक्स माइनस रूट थ्री। यहाँ पे आइदर दो नंबर का प्रोडक्ट जो है जीरो कब होता है, उसमें से कोई एक को जीरो होना ही होगा, इसीलिए either this equal to zero और x minus root three equal to zero. यहाँ से एक्स का वैल्यू जो है आपको निकल जाएगा माइनस रूट थ्री और यहाँ पे क्या निकलेगा x equal to root three. तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे हम लोगों को दो जीरोज़ मिला, माइनस रूट थ्री और रूट थ्री। तो पहला वाला जीरोज़ को हम लोग अल्फा पकड़ लेते हैं माइनस रूट थ्री, और दूसरा जो जीरोज है उसको हम लोग बीटा पकड़ लेते हैं रूट थ्री। और यहाँ पे हम लोगों का जो स्टैंडर्ड क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है उसके, उसके साथ इसको कंपेयर करेंगे तो देखेंगे कि ए जो है हम लोगों को यहाँ कितना है वन, और x का कोफिशिएंट नहीं होने के कारण जो b जीरो हो जाएगा और c जो है आपका माइनस थ्री। तो हम लोगों का जो जीरोज और कोफिशिएंट के बीच जो रिलेशन है उसको, उसको लिखेंगे alpha plus beta equal to minus b by a. और आप देख रहे हैं कि अल्फा कितना है माइनस रूट थ्री और बीटा जो है रूट थ्री है, और माइनस बी कितना है जी जीरो और ए कितना है वन, ये भी कट गया, ये आ गया जीरो, दोनों तरफ जीरो जीरो आ गया। इसका मतलब कि हम लोग जो जीरो निकाले वो सही है। फिर से नेक्स्ट वेरिफिकेशन कर लेते हैं, इसका प्रोडक्ट ऑफ जीरोस के बीच जो रिलेशन है वो क्या है, alpha into beta equal to c by a. तो आप देख रहे हैं अल्फा जो है माइनस रूट थ्री है और बीटा कितना है रूट थ्री।
और c जो है आपका कितना है, देखिए माइनस थ्री और a कितना है वन। और इसको यदि मल्टीप्लाई करेंगे तो ये माइनस और प्लस तो माइनस हो जाएगा, root three root three into करेंगे देखिए वहाँ पे कैसे हो जाता है थ्री, दिखाए हैं आपको अभी। अब दोनों देखिए दोनों तरफ इक्वल आ गया, इसका मतलब ये वेरीफाइड हो गया। तो इस प्रकार से यदि आपका b जो है ना जीरो दिया हुआ हो, जो हम लोग का क्वाड्रिक पॉलिनोमियल है उसका जीरो इस प्रकार से निकालते हैं।